स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel THE MASTER पर। हम लोग खंड शिक्षा अधिकारी के लिए गणित की तैयारी कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने बहुत सारे चैप्टर ख़त्म कर लिए थे। आज हम लोगों को profit and loss पढ़ना है, तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम लोग अपना profit loss स्टार्ट करते हैं। तो ये चैप्टर स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें समझ लेते हैं, जैसे कि इंग्लिश में क्रय मूल्य को हम लोग कॉस्ट प्राइस कहते हैं, इसलिए क्रय मूल्य लिखने में ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए हम लोग जहाँ भी मिलेगा सीपी लिखेंगे, कॉस्ट प्राइस। और विक्रय मूल्य को हम लोग एसपी कहते हैं, सेलिंग प्राइस कहते हैं। तो विक्रय मूल्य जहाँ भी लिखा लिखना होगा तो वहाँ हम लोग एसपी यानी सेलिंग प्राइस लिखेंगे। चलिए अपना पहला प्रश्न स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है, यदि एक कॉपी का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का दो बटे पाँच है, तो ये फ्रैक्शन में दो बटे पाँच लिखा है, इसकी मतलब समझना बहुत ज़रूरी है। तो प्रतिशत लाभ क्या होगा ये निकालना है। आप फिर से प्रश्न पढ़िए, एक कॉपी का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का, तो जिसकी बात ऐसे जब भी कोई चीज़ फ्रैक्शन में लिखी हो तो जिसकी बात कर रहे होते हैं वो ऊपर होता है और जिसके आधार पर बात कर रहे होते हैं वो नीचे होता है। ठीक है, तो इस जो लाइन है आपकी क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का, तो बात किसकी की, की जा रही है, क्रय मूल्य की की जा रही है, <coughs> यानी कि क्रय मूल्य आपका ऊपर होगा, यानी कि सीपी यानी कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य आपका दो है। ठीक है, और जिसके सापेक्ष बात कर रहे हो यानी कि विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य नीचे होगा, तो विक्रय मूल्य कितना है, सेलिंग प्राइस आपका पाँच, जो कि नीचे है। फिर से समझ लीजिए, ऐसे जब भी आपको बटे में कोई भी चीज़ लिखी गई हो तो इस बटे में उस लाइन में जो बात जिसकी बात कर रहे होते हैं वो ऊपर वाली वैल्यू होती है, बाकी दूसरी वाली वैल्यू जिसके सापेक्ष बात कर रहे होते हैं वो होता है। अगर आपको ना समझ में आए तो ये प्रश्न आप ये लाइन फिर से पढ़िए और ऐसा समझिए कि जो विक्रय मूल्य सब दो बटे पाँच के नज़दीक लिखा है, आपके प्रश्न में दिख रहा होगा, अभी तो हम मुझे नहीं दिख रहा है लेकिन आपके प्रश्न में दिख रहा होगा कि जो नज़दीक लिखा होता है यानी विक्रय मूल्य नज़दीक लिखा है वो नीचे वाली वैल्यू होती है, जो दूर लिखा है यानी क्रय मूल्य आपका दूर लिखा है तो दूर वाला ऊपर वाली वैल्यू होती है। लेकिन इस तरीके से न समझिए, आप इस तरीके से समझिए कि दो बटे पाँच लिखा है तो जिसकी बात कर रहे होते हैं वो ऊपर वाली वैल्यू होती है, हमेशा जिसकी बात होती है वो हमेशा ऊपर होता है और जिसके सापेक्ष बात कर रहे हैं वो नीचे होता है। तो क्रय मूल्य की बात कर रहे हैं यानी क्रय मूल्य हमारा दो रुपया है और विक्रय मूल्य के सापेक्ष बात कर रहे हैं, विक्रय मूल्य हमारा पाँच रुपया है। ठीक है, ये हमें बात समझ में आ गई। अब आपको लाभ प्रतिशत निकालना है, तो दो रुपये की चीज़ को पाँच रुपये में बेचोगे तो कितने रुपये का लाभ होगा, तीन रुपये का लाभ होगा। ठीक है, ये तीन रुपये का क्या निकल के आया, लाभ निकल के आया। अब लाभ प्रतिशत आपको निकालना जानते हैं, परसेंटेज में आप बहुत बार पढ़ चुके हैं, तो जो निकालना होता है उसे नीचे लिखते हैं। ठीक है, तो लाभ निकालना है, लाभ तीन रुपये का हो रहा है, दो रुपये की चीज़ को पाँच रुपये में बेच रहे हो, तीन रुपये का लाभ हो रहा है, लाभ ऊपर लिखेंगे। और profit loss में हमेशा नीचे क्या लिखते हैं, हमेशा नीचे भैया क्रय मूल्य लिखते हैं, क्योंकि जो जब आपने profit_loss, अब इससे पहले आपने प्रतिशत पढ़ा होगा तो उसमें पढ़ा होगा कि जो प्रारंभिक मान होता है वो नीचे लिखा जाता है। तो क्रय मूल्य पहले होता है, जब कोई चीज़ खरीदी जाती है तभी तो विक्रय मूल्य यानी बेची जाएगी, तो क्रय मूल्य पहले होगा, विक्रय मूल्य बाद में होगा। इसको दूसरे तरीके से समझ सकते हैं कि profit_loss के पूरे चैप्टर में प्रतिशत निकालने के लिए हमेशा विक्रय मूल्य को नहीं लिखेंगे, बल्कि क्या लिखेंगे, क्रय मूल्य को नीचे लिखेंगे। जो लाभ होगा या हानि होगी ऊपर और नीचे क्या रहेगा, क्रय मूल्य, ठीक है। और प्रतिशत निकालना है तो गुणा सौ कर दीजिए, आपका परसेंटेज आ जाएगा। इसे पचास से कैंसिल कर दीजिए, दो को कैंसिल आउट करेंगे पचास बार जाएगा और इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए तो एक सौ पचास परसेंट आपका आंसर आ जाएगा। तो एक सौ पचास परसेंट ऑप्शन नंबर ए आपका सही रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को हम लोग ये बटे में क्या लिखा है इसको समझना बहुत ही आवश्यक है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, एक वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का साठ प्रतिशत हो, यानी क्रय मूल्य सीपी की बात कर रहा है, विक्रय मूल्य एसपी के सापेक्ष, ठीक है। ये क्रय मूल्य, ये विक्रय मूल्य। तो फिर से पढ़िए प्रश्न को, क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का साठ परसेंट हो तो विक्रय मूल्य यानी विक्रय मूल्य को अगर हम सौ रुपया मान लें, इसका साठ प्रतिशत यानी कि साठ रुपया कौन होगा, हमारा क्रय मूल्य होगा। तो क्रय मूल्य आपकी पहली लाइन से क्रय मूल्य साठ रुपया निकल आएगा, विक्रय मूल्य अगर हमने सौ रुपया माना है तो। आप आगे बढ़ते हैं तो विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का कितना प्रतिशत है, अब आपको ये निकालना है कि विक्रय मूल्य इस क्रय मूल्य का कितने प्रतिशत है, ठीक है। तो प्रतिशत निकालने के लिए फिर वही सवाल प्रश्न रहेगा, जो निकालना हो वो ऊपर। आपसे ये नहीं पूछा जा रहा है ये इससे कितना ज़्यादा है या कितना कम है, आपसे ये पूछा जा रहा है कि विक्रय मूल्य यानी विक्रय मूल्य ऊपर क्रय मूल्य से, तो क्रय मूल्य नीचे, ठीक है, और मल्टीप्लाई बाई सौ, ये आपसे पूछा जा रहा है। गलती मत करिए, कितना ज़्यादा है कितना कम है ये नहीं पूछ रहा है हमसे, क्लियर। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, हमारा आंसर आ जाएगा। जीरो जीरो काट देते हैं, इसको दो से कैंसिल आउट करते हैं, तीन बार कटेगा, ये पाँच बार कटेगा, पाँच का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव हंड्रेड आएगा और नीचे रहेगा थ्री। इसको सॉल्व आउट करते हैं, तीन का भाग करते हैं, तीन कम तीन, यहाँ बीस हो जाएगा, तीन छक्के अठारह, तीन छक्के अठारह और दो ऊपर बचेगा, नीचे रहेगा तीन और एक सौ छाछठ सही दो बटे तीन। तो ये आप ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। तो प्रश्न बहुत ही आसान है, थोड़ा कन्फ्यूजन वाली बात हो जाती है, कितना ज़्यादा है कितना कम है, इस पर थोड़ा ध्यान से देखिएगा। अगर आप विक्रय मूल्य सौ रुपया मान लेंगे तो उसका साठ प्रतिशत यानी साठ रुपया आपका क्रय मूल्य हो जाएगा। ये विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का कितना ज़्यादा है तो जो पूछा जाए ऊपर, जिसके सापेक्ष पूछा जाए नीचे, गुणा सौ कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। हमारा अगला प्रश्न है, एक घड़ी को पाँच सौ चालीस रुपये में बेचने से विक्रेता को लागत का एक बटे सात की हानि होती है। तो बेचना कितना है, पाँच सौ चालीस रुपया, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। हानि कितनी होती है, एक बटे सात, और किसकी, लागत की। तो बात किसकी कर रहा है, हानि की, यानी ऊपर वाला हानि है, एक रुपये की हानि है, और किस पे हानि होती है, लागत मूल्य पर, तो लागत मूल्य ही हमारा क्रय मूल्य कहलाता है, ठीक है। तो क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस।
क्लियर। तो आपके इस प्रश्न में 540 रुपया जो विक्रय मूल्य दिया गया है, ये आपको क्या दिया है, बेचने पर, यानी कि सेलिंग प्राइस दिया गया है, ठीक है। ये ओरिजिनल वैल्यू है 540 रुपया। एक बटे सात, एक रुपये की हानि हो रही है लागत मूल्य पर, लागत मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस, तो एक बटे सात की हानि हो रही। अब थोड़ा अपना यहाँ पर दिमाग लगाना पड़ेगा और घड़ी का लागत मूल्य निकालना है, यानी सात रुपये की क्या वैल्यू होगी वही निकालना है। थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। दिमाग क्या लगाना पड़ेगा, सेलिंग प्राइस फ्रैक्शन में कितना होगा यही दिमाग लगाना है। सात रुपये की चीज़ को, को एक रुपये की हानि पर आपने बेचा है तो सेलिंग प्राइस क्या होगी, छः रुपया होगी। दिमाग के थोड़ा सा दिमाग लगाइए। सात रुपये की चीज़ को एक रुपये की हानि पर बेचा, यानी कि सेलिंग प्राइस क्या होगी, बेचने वाली कीमत क्या होगी, छः रुपया। फिर से समझिए, जब सात रुपये की चीज़ को आप छः रुपये में बेचेंगे, सात रुपये की चीज़ को जब छः रुपये में बेचेंगे तभी तो आपका एक रुपये का हानि होगा। तो सेलिंग प्राइस क्या निकल आया, छः रुपया। लागत यानी कॉस्ट प्राइस क्या निकल के आया, सात रुपया। हानि कितने की हो रही, एक रुपये की। और ये आपकी ओरिजिनल वैल्यू दिया गया है पाँच सौ चालीस। अब ऐसे प्रश्न आप अनुपात में और पीछे वाले चैप्टर जो प्रतिशत है उसमें भी लगा चुके हैं। क्या लगा चुके हैं कि 540 रुपया जो ओरिजिनल वैल्यू दिया गया है उसको लिख लीजिए। इसकी जो फ्रैक्शन में वैल्यू है या अनुपात में वैल्यू है या प्रतिशत में वैल्यू है उसको आप लिख सकते हैं। तो ये हम लोग प्रतिशत या अनुपात तो पढ़ नहीं रहे हैं, यहाँ फ्रैक्शन पढ़ रहे हैं, तो फ्रैक्शन में वैल्यू रखिए। 540 रुपया क्या है आपका सेलिंग प्राइस है, यानी कि विक्रय मूल्य है, और विक्रय मूल्य अनुपात में कितना है, छः रुपया है, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू होती है वो नीचे लिखते हैं। गुणा जो निकालना होता है उसको गुणा कर देते हैं। निकालना क्या है, लागत मूल्य निकालना है, यानी लागत मूल्य यानी क्रय मूल्य निकालना है, यानी कि सात का गुणा कर देंगे। ये वाला कॉन्सेप्ट हम लोग अनुपात में भी और प्रतिशत में भी दोनों में पढ़ चुके हैं। वही कॉन्सेप्ट यहाँ आप फ्रैक्शन यानी कि भिन्न जब दिया होगा वहाँ पर भी आप यूज़ करेंगे। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, हमारे एक लाइन में आंसर आ जाएगा। सॉल्व करते हैं, छः नवाई चौवन यानी नब्बे बार जाएगा, नौ सत तिरसठ, छः सौ तीस हो गया। तो छः सौ तीस रुपये आपका आंसर आ रहा है। छः सौ तीस रुपये आपका क्रय मूल्य होगा, लागत मूल्य होगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही रहेगा। तो इस प्रकार के प्रश्नों को हम लोग इसी वाले तरीके से लगाएंगे जो अनुपात में, जो प्रतिशत में हम लोगों ने मेथड पढ़ा। हमारा प्रश्न है, एक वस्तु के क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात बीस अनुपात इक्कीस है, विक्रेता का लाभ प्रतिशत क्या होगा? तो ये भी बहुत ही आसान प्रश्न है। आपका अनुपात दिया गया है बीस और अनुपात इक्कीस, ठीक है। ये क्रय मूल्य का अनुपात है, ये विक्रय मूल्य का अनुपात है। तो साफ साफ दिख रहा है लाभ कितना हो रहा है, एक का हो रहा है। अब जो निकालना होता है उसको लिख दीजिए। प्रतिशत आपको निकालना है, कौन सा प्रतिशत निकालना है, लाभ प्रतिशत। लाभ यहाँ कितना दिख रहा है, एक। लाभ किससे होता है, हमेशा क्रय मूल्य से होता है। क्रय मूल्य कितना दिख रहा है, बीस। और प्रतिशत निकालने के लिए सौ का गुणा करते हैं तो बीस पंचे ये कट जाएगा पाँच बार, आंसर कितना आ जाएगा, पाँच प्रतिशत। तो पाँच प्रतिशत आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बहुत ही मौखिक और आसान सा प्रश्न था। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हमारा अगला प्रश्न है, एक वस्तु का क्रय मूल्य एक सौ दस रुपया है तथा उपरिव्यय चालीस रुपया है। तो एक सौ दस रुपया हमारा क्रय मूल्य है, उपरिव्यय चालीस रुपया है। तो जो ऊपरी उपरिव्यय मतलब ऊपरी खर्चा, ठीक है, तो ऊपरी जो हमारा ऊपरी खर्चा होता है या अन्य खर्चे होते हैं वो क्रय मूल्य में जोड़ने पर हमारा टोटल क्रय मूल्य आता है। तो उसको जब जोड़ेंगे तो हमारा एक सौ पचास रुपया आएगा, ये हमारा कॉस्ट प्राइस मिलाया जाता है। कहने का मतलब होता है कि जितने भी खर्चे होते हैं वो सब जोड़ देते हैं किसमें, क्रय मूल्य में, तो हमारा टोटल क्रय मूल्य आता है। तो हमारा क्रय मूल्य वास्तव में एक सौ दस रुपया ना होकर कितना होगा, एक सौ पचास रुपया, क्योंकि खर्चे हमारे क्रय मूल्य में ही जुड़ जाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, उसका विक्रय मूल्य एक सौ पंचानवे रुपया है, यानी कि आपने जो बेचा है वो कितने रुपये में बेचा है, एक सौ पंचानवे रुपये में बेचा है। तो एक सौ पचास रुपये की चीज़ को एक सौ पंचानवे रुपये में बेचने पर फ़ायदा कितना हो रहा है, पैंतालीस रुपये का फ़ायदा हो रहा है। ठीक है, आपको निकालना क्या है, प्रतिशत लाभ निकालना है। चलिए लाभ प्रतिशत निकाल देते हैं। लाभ प्रतिशत निकालने के लिए जितना लाभ हो रहा है वो ऊपर लिखते हैं, कितने का लाभ हो रहा है, पैंतालीस का। कहाँ से हो रहा है, क्रय मूल्य कितना है, एक सौ पचास रुपया नीचे, और प्रतिशत निकालने के लिए सौ का गुणा, इसको पचास से कैंसिल आउट करते हैं, पचास तिहाई एक सौ पचास, पचास दूनी सौ, इसे तीन से कैंसिल करते हैं, पंद्रह तिहाई पैंतालीस, पंद्रह का तीन दो में गुणा करेंगे तो पंद्रह का दो में गुणा करेंगे, पंद्रह दूनी तीस, तो तीस प्रतिशत हमारा आंसर हो जाएगा। तीस प्रतिशत ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही रहेगा, ऑप्शन नंबर सी आपका सही रहेगा। ठीक है, कोई ज़्यादा कठिन प्रश्न नहीं था, आसान प्रश्न था, बस इतना समझना था कि जो ऊपरी खर्चे होते हैं वो क्रय मूल्य में ही जोड़े जाते हैं। अगला प्रश्न है, एक कलम का क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस उसके विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस का चार गुना है, तो क्रय मूल्य चार गुना है से किसका, सेलिंग प्राइस का। तो सेलिंग प्राइस अगर एक रुपया मान लें तो क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, चार रुपया। चार गुना है क्रय मूल्य, चार गुना है किसका, सेलिंग प्राइस का। यानी कि कहने का मतलब आपने चार रुपये की चीज़ को कितने में बेचा है, एक रुपये में बेचा है। आगे क्या कह रहा है, प्रतिशत हानि क्या होगी, तो साफ साफ दिख रहा है कितने रुपए की हानि हो रही है भैया, तीन रुपये की हानि हो रही है। अब प्रतिशत हानि निकालने के लिए जो निकालना होता है उसको ऊपर लिखते हैं। तो हानि कितने की हो रही है, तीन रुपये की। हानि कहाँ से होती है, क्रय मूल्य से होती है। तो क्रय मूल्य चार रुपया है, इसके नीचे लिखेंगे और गुणे सौ कर देंगे। चार से इसे कैंसिल आउट करेंगे तो ये पच्चीस बार कैंसिल होगा, पच्चीस का तीन में गुणा करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा आपका, पचहत्तर परसेंट। तो ये बहुत ही आसान प्रश्न है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, सारे आंसर आपके मौखिक ही आ जाएंगे। हमारा अगला प्रश्न है, कुछ वस्तुएं रुपये रुपया पी प्रति दर्जन के हिसाब से खरीदकर रुपये पी बटे आठ प्रति वस्तु के हिसाब से बेचता है, तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा। यानी कि अगर हम इसको प्रश्न को ध्यान से पढ़ें कि जो हमारा कॉस्ट प्राइस खरीदने वाला प्राइस है वो पी रुपया है और कितना प्रति दर्जन, तो पी रुपया में कितना खरीद रहा है, एक दर्जन, तो एक वस्तु कितने में खरीदेगा, एक दर्जन का बारह का भाग कर दीजिए, एक दर्जन में बारह होते हैं, तो एक वस्तु की ये कीमत निकल के आई, ठीक है। यानी कि एक दर्जन ये बारह वस्तुएं पी रुपये में खरीद रहा था, तो एक वस्तु में कितने रुपये में खरीदेगा, तो बारह का भाग कर देंगे। और सेलिंग प्राइस कितनी है, सेलिंग प्राइस आपके प्रश्न में दिया गया है पी बटे आठ, और ये प्रति वस्तु दिया गया है, तो यहाँ पर भाग नहीं करना है बारह का। देखिए साफ साफ लिखा है कि प्रति वस्तु, तो ये प्रति वस्तु पहले से ही दिया गया है, तो इसमें भाग वाग नहीं करना है, ठीक है। और पहले वाला आपका क्रय मूल्य था प्रति दर्जन, तो बारह वस्तुएं पी रुपये में खरीदता था, तो एक वस्तु में पी बटे बारह रुपये में खरीदेगा। ये आपका सेल कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस दोनों निकल आया है। अब इसको अगर साधारण तरीके से करेंगे तो बहुत लंबा प्रश्न हो जाएगा, इसको हम भिन्न के तरीके से ही कर लेते हैं, क्योंकि अभी तक हमने सारे प्रश्न भिन्न से ही सॉल्व किए हैं। भिन्न में क्या करने करते हैं, तो सेलिंग प्राइस हमेशा ऊपर लिखते हैं, कॉस्ट प्राइस हमेशा नीचे लिखते हैं, इसका भिन्न निकाल लेते हैं। तो सेलिंग प्राइस कितना है, पी बटे आठ, कॉस्ट प्राइस कितना है, पी बटे बारह, ठीक है। इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं, ये आठ नीचे चला आएगा गुणे पी तो यहाँ ही रहेगा और बारह पलट के ऊपर चला जाएगा, तो पी से पी कैंसिल आउट हो जाएगा। इसे चार से कैंसिल आउट कर दीजिए, चार तीन बारह और चार दूनी आठ। तो कहने का मतलब कॉस्ट प्राइस आपका नीचे है, कितना आया दो, सेलिंग प्राइस आपका ऊपर है, कितना आया तीन, यानी कि दो रुपये की चीज़ को वो तीन रुपये में बेच रहा है। कहने का मतलब ये जो आपके पी हैं इतने कठिन वैल्यू थी वो बहुत ही आसान वैल्यू में कन्वर्ट हो चुकी है। कॉस्ट प्राइस दो रुपया, सेलिंग प्राइस तीन रुपया, यानी दो रुपये की चीज़ को तीन रुपये में बेच रहा है, तो लाभ कितना हो रहा है, एक रुपये का लाभ हो रहा है। अब आपको लाभ प्रतिशत निकालना है, तो एक रुपया ऊपर, क्योंकि लाभ एक रुपये का हो रहा है, जि, जिसका लाभ होता है वो ऊपर लिखते हैं। लाभ किस पे होता है, क्रय मूल्य पर होता है, क्रय मूल्य नीचे लिखते हैं, और प्रतिशत निकालना है यानी दो का सौ का गुणा करते हैं। इसको कैंसिल आउट करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, पचास परसेंट। ये पचास बार कैंसिल होगा तो आपका आंसर आ जाएगा पचास परसेंट, और पचास परसेंट ऑप्शन नंबर सी आपका सही रहेगा, ठीक है। तो बहुत आसान प्रश्न था, बस क्या करिए ऐसे सारे प्रश्नों में आप कॉस्ट सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस का बटे में कर लीजिए, तो आपको क्रय मूल्य कितना है, विक्रय मूल्य कितना है वो पता चल जाएगा। उसके बाद आप लाभ हानि तो आराम से निकाल ही सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। एक वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का नब्बे प्रतिशत है, तो विक्रेता की हानि क्या होगी। तो इसको पहले लिख लेते हैं। हमारे पास कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस ये दिया गया है। क्या क्या दिया गया है, एक वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का नब्बे प्रतिशत है, यानी क्रय मूल्य सौ रुपया मान लें तो इस सौ का नब्बे प्रतिशत यानी कि नब्बे रुपया हमारा सेलिंग प्राइस है। तो प्रश्न के हिसाब से अगर हम सौ रुपया मान लें विक्रय क्रय मूल्य को, तो विक्रय मूल्य कितना है, नब्बे प्रतिशत यानी कि नब्बे रुपया हो गया हो जाएगा। साफ साफ दिख रहा है कितने रुपए की हानि हो रही है, दस रुपये की। तो आपको हानि प्रतिशत निकालना है, तो हानि जो हो रही है उसको ऊपर लिखेंगे। हानि कहाँ से होती है, क्रय मूल्य से होती है, यानी क्रय मूल्य नीचे लिखेंगे, गुणा कर देंगे सौ, सौ से सौ कट जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा आ जाएगा कितना, दस प्रतिशत। तो दस परसेंट का आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ये हमारा सही होगा। और ये जो जितने भी सारे प्रश्न कर रहे हैं कि जिस तरीके से हम कल लोग कर रहे हैं, ज़रूरी नहीं कि यही मेथड है, इसके बहुत सारे मेथड हैं, लेकिन चूँकि अभी हम लोग ने बेसिक नहीं पढ़ा है तो जो भी साधारण तरीका है वो साधारण तरीके से हम लोग प्रश्न।
अगला प्रश्न है, एक वस्तु का क्रय मूल्य चार सौ बीस रुपया है, तो चार सौ बीस रुपया उसका क्रय मूल्य है, यानी कि कॉस्ट प्राइस आपका सी पी दिया गया है। इस पे दस प्रतिशत का लाभ होता है, तो ये चार सौ बीस रुपये पे दस प्रतिशत का लाभ हो रहा है। ठीक है, तो आ, निकालना है विक्रेता को कितने रुपए का लाभ हुआ। तो बहुत ही आसान प्रश्न है, लेकिन इसके पीछे एक कॉन्सेप्ट है, पहले इस कॉन्सेप्ट को हम लोग देख लेते हैं। ठीक है, तो आप मौखिक प्रश्न है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन कॉन्सेप्ट को पहले देख लेते हैं। कॉस्ट प्राइस हमारे पास प्रश्न में होता है, सेलिंग प्राइस हमारे पास प्रश्न में होता है। तो अगर प्रतिशत की बात करें तो कॉस्ट प्राइस हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है। मान लीजिए दस प्रतिशत का इस पर लाभ हो रहा है, ठीक है, तो लाभ यानी दस रुपया ज़्यादा में बेच रहा है, तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, एक सौ दस परसेंट हो जाएगा। क्लियर। तो कहने का मतलब होता है कि कॉस्ट प्राइस हमेशा सौ रुपया सौ परसेंट माना जाता है जब भी आप परसेंट की बात करें। और सेलिंग प्राइस क्या होता है, जितना लाभ या हानि हो रहा है, अगर दस परसेंट की हानि होती तो ये सेलिंग प्राइस हमारी यानी बेचने वाला मूल्य हमारा नब्बे रुपया होता, यानी विक्रय मूल्य हमारा नब्बे रुपया होता। लेकिन दस परसेंट का लाभ होगा यानी सौ रुपये से ज़्यादा होगा, तो यानी एक सौ दस रुपया हमारा बेचने वाला मूल्य यानी कितना होगा, विक्रय मूल्य होगा। अब इस प्रश्न में जो आपको दिया गया उस प्रश्न को आप सॉल्व कर लीजिए। चार सौ बीस रुपया दिया था, ये क्या दिया था, कॉस्ट प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस प्रतिशत में कितना है, सौ परसेंट। इसको नीचे लिखेंगे। निकालना क्या है, लाभ आपको निकालना है। लाभ यहाँ से कितना हो रहा है, दस परसेंट का। आपसे विक्रय मूल्य नहीं पूछा जा रहा है, आपसे लाभ पूछा जा रहा है। तो जिसका जो निकालना होता है उसका गुणा करते हैं और ये ओरिजिनल वैल्यू लिखकर उसके नीचे क्या लिखते हैं, जो उसकी वैल्यू होती है। तो चार सौ बीस रुपया क्या था, क्रय मूल्य था, उसकी वैल्यू क्या है, प्रतिशत में हंड्रेड परसेंट है, और यहाँ पर प्रतिशत में लाभ क्या है, दस परसेंट है। इसको सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। ये वाला परसेंटेज परसेंटेज से कट जाएगा, ये जीरो इससे कट जाएगा, जीरो इससे कट जाएगा, कुल मिला के आपका आंसर आ जाएगा कितना, बयालीस रुपया। तो बयालीस रुपया आपका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका सही रहेगा। या फिर अगर आप परसेंटेज बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं तो यहीं पर परसेंटेज आप बहुत अच्छे तरीके से अगर समझ चुके हैं, पढ़े हैं, तो यहीं पर चार सौ बीस रुपये में दस प्रतिशत का लाभ हुआ है, यानी चार सौ बीस रुपये का दस परसेंट निकाल लेंगे तो कितना रुपया आएगा, बयालीस रुपये आएगा। तो बयालीस रुपये का लाभ होगा। तो आप यहीं से निकाल सकते हैं, चार सौ बीस रुपये में का दस प्रतिशत जो होगा वही हमारा लाभ है। तो कितना है, बयालीस रुपया दस परसेंट होगा। चार सौ बीस का दस परसेंट कितना होगा, बयालीस रुपया होगा। ये जीरो जीरो से कट जाएगा तो बयालीस रुपया आएगा। तो आप यहीं पर सॉल्व कर सकते हैं एक ही लाइन में आंसर। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो ये वाला कॉन्सेप्ट तो हम लोग बहुत बार पढ़े हैं, अनुपात में भी, प्रतिशत में भी, और पीछे अभी अभी जो प्रश्न लगाए हैं उनमें फ्रैक्शन में भी पढ़ा है, तो इससे ही कर सकते हैं। तो ऐसे जो प्रश्न हैं इसमें बहुत सारे तरीके होते हैं, बहुत सारे मेथड होते हैं प्रश्न लगाने के। जिस भी तरीका आपको समझ में आए उस तरीके से आप प्रश्न लगा सकते हैं। हमारा आज का आखिरी प्रश्न है, एक वस्तु को एक हज़ार दो सौ दस रुपये में बेचने पर होने वाली हानि उस वस्तु को एक हज़ार चार सौ तीस रुपये में बेचने पर होने वाले लाभ का एक तिहाई है, वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? तो ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ध्यान से समझ लीजिए, बहुत बार इस टाइप के प्रश्न आते हैं। तो ऐसे प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करते हैं कैसे, नंबर लाइन पे, संख्या रेखा पर सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्रय मूल्य मानते हैं, कॉस्ट प्राइस मान लेते हैं।
ठीक है, कॉस्ट प्राइस को कुछ भी मान लें, अभी हम लोग कॉस्ट प्राइस ही लिखते हैं। इसके पीछे जाएंगे बेचेंगे तो हानि होगा, इसके आगे बेचेंगे तो लाभ होगा। तो हानि पे जो बेच रहे हैं वो कितना रुपया है, बारह सौ दस रुपया है। ठीक है, जो लाभ में बेच रहे हैं उसका कितना रुपया है, एक हज़ार चार सौ तीस रुपया है। ठीक है, ये रुपया है और ये रुपया है। अब क्योंकि हमारा जो क्रय मूल्य था उसके कम में बेचेंगे तो हानि होगा, उससे ज़्यादा बेचेंगे तो लाभ होगा। तो हानि में बेचने के लिए कितना रुपया दे रहा है, प्रश्न में लिखा है एक हज़ार दो सौ दस और लाभ वाला एक हज़ार चार सौ तीस, ये दोनों हमने लिख लिया। अब प्रश्न को ध्यान से फिर से एक बार पढ़ते हैं। एक वस्तु को एक हज़ार दस रुपये में बेचने पर होने वाली हानि, यानी यहाँ पर जो बेच रहे हैं हानि होगी, साफ बात है, क्रय मूल्य से पीछे जाएंगे तो हानि, क्रय मूल्य के आगे जाएंगे तो लाभ। उस वस्तु को एक हज़ार एक हज़ार चार सौ तीस रुपये में बेचने पर होने वाले लाभ का एक तिहाई है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक जितने रुपए का लाभ होता है उसका एक तिहाई यहाँ से यहाँ तक बेचने पर हानि होती है। यानी कि अगर हम मान लें यहाँ से यहाँ तक बेचने में तीन रुपये का लाभ हो रहा है तो तीन रुपये का एक तिहाई यानी एक रुपया, तीन रुपये का एक तिहाई यानी एक रुपये का हानि होगा। प्रश्न को ध्यान से पढ़िए और समझिए कि यहाँ से यहाँ तक बेचने में जितना लाभ हो रहा है, यानी कि मान लेते हैं हम तीन रुपये का लाभ हो रहा है, उसका एक तिहाई, तो तीन का एक तिहाई एक रुपया होगा, उसका यहाँ से लेकर यहाँ तक बेचने पर एक रुपये की हानि होगी। यही हमारे प्रश्न का मतलब था और यही आपको समझाया गया। इसको आप तीन एक्स और एक्स भी मान सकते हैं। अगर एक्स नहीं मानेंगे तो हमने बटे में अनुपात में यहाँ से यहाँ तक का अनुपात तीन होगा तो यहाँ से यहाँ तक का अनुपात एक होगा, क्योंकि ये इसका एक तिहाई है। क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं। उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, यानी कॉस्ट प्राइस हमें निकालना है। कॉस्ट प्राइस हमें निकालना है तो पहले तीन और एक की वैल्यू तो पता चल लें। ये हमारी क्या है, संख्या रेखा है, तो यहाँ से यहाँ तक का अंतर और यहाँ से यहाँ तक का अंतर दोनों बराबर होगा। तो अब देखिए यहाँ से अनुपात वाला पहले देख लीजिए, यहाँ से यहाँ तक का अंतर कितना है, तो तीन में से एक घटाना नहीं, यहाँ से जाएंगे तो आपको तीन वैल्यू मिलेगी, यहाँ से जाएंगे तो एक वैल्यू मिलेगी। तो जब यहाँ से आप यहाँ तक जाएंगे तो आपको चार मिलेगा। ठीक है, ऐसा मत करिएगा तीन में से एक घटा दें, क्योंकि संख्या रेखा में हमारा यहाँ से जाएंगे तो चार तीन खाने मिलेंगे, यहाँ से जाएंगे तो आपको एक खाना मिलेगा, यानी चार मिलेंगे। यहाँ से यहाँ तक कितना है, तीन, तीन और एक बराबर चार। अब यहाँ से यहाँ तक रुपए में कितना अंतर है, तो रुपए का अंतर निकालना है। रुपए का यहाँ से जब यहाँ तक जाएंगे तो रुपए का अंतर एक हज़ार चार सौ तीस माइनस एक हज़ार दो सौ दस, क्लियर, जीरो दो दो, तो चार अनुपात की वैल्यू कितनी होगी, चार सौ बाईस। तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी होगी, ये ये लिखा है चार अनुपात, ठीक है, दिख रहा है। एक अनुपात की वैल्यू कितनी होगी, तो चार का भाग कर दिए, इसमें चार का भाग करेंगे तो एक आएगा, इसमें चार का भाग करेंगे तो चार पंचे बीस, फिर बीस रहेगा, चार पंचे बीस, पचपन रुपये आएगा। ठीक है, तो कहने का मतलब चार अनुपात बराबर चार सौ बीस है, तो एक अनुपात बराबर पचपन, क्योंकि इसमें चार का भाग करेंगे तो यहाँ एक आ जाएगा, यहाँ चार का भाग करेंगे तो यहाँ एक आ जाएगा, तो एक अनुपात बराबर पचपन रुपये आ गया। अब आपको कॉस्ट प्राइस निकालना था, कॉस्ट प्राइस आपको निकालना था, ठीक है। कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए फिर से ध्यान से देखिए, यहाँ पर आप हैं, यहाँ बारह सौ दस रुपया है, बारह सौ दस रुपया है।
अगर इसमें एक अनुपात आप जोड़ दें तो कॉस्ट प्राइस पे पहुंच जाएंगे। यहाँ से कॉस्ट प्राइस पहुंचने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ से एक अनुपात जोड़ना पड़ेगा और एक अनुपात की वैल्यू आप निकाल चुके हैं कितना, पचपन, तो इसमें आप पचपन जोड़ दीजिए, आप पहुंच जाएंगे कॉस्ट प्राइस के पास। तो जोड़ दीजिए, ये पाँच रहे, पाँच रहेगा, यहाँ पर छः रहेगा, यहाँ पर दो रहेगा, यहाँ एक रहेगा, यानी एक हज़ार दो सौ पैंसठ रुपये आपका आंसर होगा। एक हज़ार दो सौ पैंसठ आपका ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही रहेगा। ये आज हमारे कुल मिला के दस प्रश्न थे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में अगर कोई सुझाव हो या कोई प्रश्न गलत हो गया हो या कुछ बताना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।